हेलो दोस्तों, welcome to Road To IIT। और अभी जो मैंने लास्ट वीडियो बनाया था, मुझे उसमें पता चल गया है कि स्टूडेंट्स का यही डिसीजन है शायद तक कि एग्ज़ाम पोस्टपोन हो। मैंने देखा कि आ, मैंने सिर्फ एक दो क्वेश्चन रेज किए थे, मैंने कोई जजमेंट नहीं दिया था, फिर भी उसमें काफ़ी सारे डिसलाइक्स आ चुके हैं। मुझे पता चल गया है कि नहीं, अब तो स्टूडेंट अपोजिंग में है। और आप देख सकते हैं ये ट्वीट अभी पंद्रह मिनट पहले Subramanian स्वामी ने किया है कि I have just spoken to the minister of education suggesting that NEET and other exams to be conducted after Deepavali. The SC order the other day is not a bar since the honourable court has left the date to the government. I am sending an urgent letter to PM just now. अब ये बात बहुत आगे पहुंच चुकी है। अभी ट्रेंडिंग में भी अगर हम देखें तो ट्रेंडिंग में भी फर्स्ट या सेकंड पे पहुंच गया है India against exams in Covid. So मैं बोल सकता हूं अभी कि अभी एग्ज़ाम पोस्टपोन होने के चांसेस बहुत ही अगेन बहुत ज़्यादा बढ़ गए हैं, क्योंकि मैंने आपको पहले ही बता दिया था कि Subramanian Swamy is one of the greatest intellectual right now in the country. तो वो अगर कोई भी मैटर में पड़े हैं तो डिसीजन पॉजिटिव ही आएगा। तो अभी आप देख सकते हो कि आप समझ रहे हो ऑलमोस्ट ये डिसीजन अभी फाइनल है, ये डिसीजन ऑलमोस्ट अभी फाइनल, आप समझ सकते हो कि एग्ज़ाम पोस्टपोन होके ही रहेगा। अब मुझे, अब मैं पॉजिटिव हूँ इस साइड पे, ठीक है। एक या दो दिन में आपको मोस्ट प्रोबेबली न्यूज़ मिल भी सकती है, लेकिन फिर भी जो मैं हर वीडियो में बोलता हूँ, अभी भी मैं बोलूँगा, एग्जाम पोस्टपोन हो या ना हो, इससे पहले भी मैंने वही चीज़ बोली थी कि कुछ भी हो जाए, हमें पता नहीं है कब ये होगा। यहाँ पे नवंबर की बात हुई है, फिर भी मैं वही, मेरा स्टेटमेंट सेम रहेगा, मैं स्टेटमेंट नहीं चेंज करूंगा मेरा कि नवंबर, नवंबर में क्या हमें पता है कि कोविड नाइन्टीन खत्म हो जाएगा। What about कि नवंबर में भी यही केसेस हुए हैं, यही स्ट्रेंथ हुई, केसेस इसी तरह से बढ़ रहे होंगे, तब क्या करेंगे हम? तब क्या फिर से एग्जाम पोस्टपोन करेंगे? वो हमें पता नहीं है, इसीलिए मैंने वो स्टेटमेंट्स दिए थे, ठीक है। कोई दिक्कत नहीं है, डिसलाइक्स तो डिसलाइक, कोई फर्क नहीं पड़ता है। लेकिन अभी देखो, अभी नया ट्वीट आ ही चुका है, मे बी आज या कल तो कुछ डिसीजन आ ही जाएगा, क्योंकि देना ही पड़ेगा, क्योंकि दस दिन बचे हैं, फर्स्ट सितंबर को एग्जाम है, दस दिन बचे हैं, तो डिसीजन आज या कल में लेना ही पड़ेगा। तो मोस्ट प्रोबेबली आपको जल्दी न्यूज़ मिल सकता है। लेकिन कुछ भी करो, प्रिपरेशन बंद नहीं करना है, प्रिपरेशन बंद नहीं करना है। आज रात को बारह बजे हमारा वेक्टर्स का लाइव सेशन होने वाला है, तो उसमें जितने हो सके सब जुड़िएगा, ठीक है। कोई भी न्यूज़ अगर अपडेट आती है तो मैं आपको बताऊंगा। धन्यवाद।